बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome back to my channel cooking with Malik family. जी तो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके लिए एक रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि है आटे के बिस्किट। आज हम बिस्किट बनाएंगे, वो भी आटे के साथ, और इसमें हम कोई बेकिंग सोडा किसी किस्म की ऐसी कोई चीज़ नहीं डालेंगे, ना बेकिंग सोडा डालेंगे और ना ही बेकिंग पाउडर डालेंगे और ना ही हम इसे ओवन में बेक करेंगे। तो इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए आइए हम इसको बनाते हैं। और इन biscuits को बनाने के लिए यहाँ पर आप ये देखिए कि मैंने आटा लिया है और इसको मैंने अच्छे से छान लिया है। ये मेरे पास एक कप आटा है और मैंने कप भर के लिया है। और इसको हमने अच्छे से छानना ज़रूर है क्योंकि इसके अंदर अगर कोई गुठली वगैरह हो तो वो निकल जाए। और यहाँ पर मैंने आप देख सकते हैं कि तीन से चार चुटकी होगी ये इलायची पाउडर। <clears throat> अगर आपके पास इलायची पाउडर नहीं है तो आप इलायची के दाने निकाल के तो उनको भी पीस के आप डाल सकते हैं, आ, कोई मसला नहीं है। बस ये कि इससे फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है। और ये बिस्किट हम टोटली घर की चीज़ों से बनाएंगे। तो यहाँ पर ये है पिसी हुई चीनी, ये हाफ़ कप से थोड़ी सी ज़्यादा है और अगर आप इसमें ना अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और ये बिल्कुल पिसी हुई नहीं है, पाउडर फॉर्म में नहीं है, थोड़ी सी इसमें ना क्रंच है चीनी के। तो बस ही इसको हमने हाथों से पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है गूंदने से पहले। अब हम इसमें शामिल करेंगे मेल्टेड घी, और ये मेरे पास डालडा घी है, आप ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन ये कि मेल्ट होना चाहिए। और ये आजकल गर्मियां हैं तो इसलिए घी को इतना ज़्यादा मेल्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैंने ना, ये देखिए जो कप होते हैं ना हमारे पास मेजरिंग वाले, तो जो सबसे निक्का कप है <laughs> मैंने वो लिया है और ये चार मैंने डाल दिए अभी, क्योंकि मैं आपको बताऊंगी साथ साथ कि कितना घी इस्तेमाल हो रहा है। और ये मैंने चार कप छोटे वाले डाल दिए हैं और इसको अभी मैं मिक्स कर रही हूँ क्योंकि हमने इसमें पानी नहीं डालना, हमने जस्ट इसको घी के साथ ही गूंद गूंदना है अच्छी तरह से। ये अभी आप देखिए कि थोड़ा सा बुरबुरा सा है और इसमें ना एक कप के बराबर हम थोड़ा सा जो छोटा कप है ना, छोटा कप जो पाँचवां कप होता है <laughs> वो वाला, तो ये वो वाला कप है। ये देखिए एक कप मैंने वो छोटा और डाल दिया है। तो बस ये काफ़ी, और इससे ये अच्छे से हमारी डो गूंथ जाएगी। अब मज़ीद और घी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए अच्छे से ये बाइंड हो रहा है। तो बस इस तरह से आपने इसको मसलते हुए, ताकि घी, आटा, चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए, तो इसको आपने ना गूंद लेना है।
और गूंदने के लिए कम से कम आपने तीन से चार मिनट इसको ज़रूर लगाने हैं। ये देखिए कितना ज़बरदस्त सा बाइंड हो रहा है। तो बस इसको गूंद के हम अच्छे से रख देंगे और इसको हम 10 से पंद्रह तकरीबन दस मिनट स्टे दे दीजिएगा, क्योंकि जो चीनी हमने डाली है ना वो भी थोड़ा सा पानी रिलीज़ करेगी, जिससे डो बहुत ही अच्छी सॉफ्ट हो जाएगी। तो बस उसके बाद यहाँ पर मैंने वही कप ले लिया है और उसको मैंने ऐसे निकाला है और इसके हमने बना ले लिए हैं बिस्किट। तो मुझे ना ये थोड़ा सा लग रहा था कि मोटा बनेगा और बड़ा बनेगा, तो मैंने थोड़ा सा इसमें से इसमें से डो निकाल के वापस डाल दिया है। तो इस तरह से हमने इसे बिस्किट की शेप दे लेनी है। बिल्कुल गोल शेप दे ली दे लीजिएगा, या आप चकोर देना चाहते हैं तो चकोर दे लें। और उसके बाद इसके ऊपर इस तरह से आपने डिज़ाइन बना देना है। इसको कट नहीं करना, सिर्फ ऊपर ऊपर डिज़ाइन बनाना है इस तरह से। तो बस इसको फिर आपने ना बिल्कुल छुरी से आराम से आहिस्ता, क्योंकि ये डो ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, घी से गूंदी होती है ना तो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है। तो बस आपने इस तरह से इसको उठाना है और बेकिंग ट्रे में आपने रख देना है, इसको अच्छे से सेट कर देना है। इसी तरह से आपने सारे बिस्किट बना लेने हैं और इनको हमने बेक किस में करना है वो भी मैं इंशाल्लाह आपको बताती हूँ। इसके लिए कोई ओवन की ज़रूरत नहीं है कि नहीं जी ओवन ही होगा तो हम बनाएंगे। तो अच्छा, यहाँ पर ना मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने जब ये बिस्किट रेडी किया ना तो मैंने इनके ऊपर अंडा भी लगाया था और वो मैं फिर आपको दिखाना भूल गई थी, लेकिन आगे आप देखिएगा कि उनके ऊपर मैंने अंडा कोट किया है और अंडा लगाने से ये क्रिस्पी बन जाते हैं। लेकिन अगर आप अंडा नहीं लगाना चाहते, अंडे के बगैर भी बनाना चाहते हैं तो तब भी इंशाल्लाह ये बिस्किट बहुत ही मज़ेदार बनेंगे, आप बगैर अंडे के भी बना सकते हैं। तो ये देखिए सारे बिस्किट माशाल्लाह से रेडी हैं। और अब मैंने ना ये कढ़ाई पहले ही गर्म होने के लिए रख दी थी, इसके अंदर ये स्टैंड है और स्टैंड के ऊपर रख देना है हमने ट्रे को, जो बेकिंग ट्रे जिसमें हमने बिस्किट सेट किए हैं तो वो रख देने हैं। अच्छा, बिस्किट रखते हो ना आपने बिल्कुल साथ साथ जोड़ के नहीं रखने। और ये देखिए माशाल्लाह से, और ये तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट बाद बिल्कुल रेडी हो गए थे। और बिल्कुल जब गरम गरम हो ना तब नहीं आपने इनको उतारना, वरना ये टूट जाएंगे। अपने ट्रे को निकाल के रख देना है, तीन से चार मिनट के बाद आप उठाएंगे ना तो देखिए कितनी आसानी से ये ट्रे को छोड़ रहे हैं। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि एक बिस्किट थोड़ा सा गर्म है लेकिन उसने अपने अभी तक ट्रे को नहीं छोड़ा, तो वो मैं छुरी की मदद से आराम से उसको उठाऊंगी। आपने ज़बरदस्ती नहीं करनी, क्योंकि ये माशाल्लाह से बहुत ही ना कुरकुरे से बिस्किट बनते हैं, नरम बनते हैं। और नीचे से भी देखिए माशाल्लाह से इन पे कितना ज़बरदस्त कलर आया है। और ये मैंने अंडा कोट किया था, तो माशाल्लाह से देखिए ज़बरदस्त तरीके के ये बिस्किट बने हैं। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये बिस्किट की recipe ज़रूर अच्छी लगी होगी। देखिए कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो हमारे घर में मौजूद ना हो, आटे से इतने मज़ेदार और हेल्दी ये बिस्किट बनते हैं। बिल्कुल आप यकीन करें कि बाज़ार के बिस्कुट को पीछे छोड़ देंगे जितने ये मज़ेदार हैं।
तो ये देखिए माशाल्लाह से हमारे सारे बिस्किट रेडी हो गए हैं, क्योंकि मैंने एक टाइम में पहले बिस्किट एक एक कप से ही इतने बिस्किट बने, एक कप आटे से कि दो बार मैंने बेक किए थे और ये सारे ही अब माशाल्लाह से रेडी हैं। अभी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितने ज़बरदस्त, और ये देखिए कितना क्रंची सा लग रहा है और कितनी कितना ज़्यादा ना भुरभुरा सा है। तो मुझे उम्मीद है कि मेरी recipe आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। और जाते हुए बस हमेशा की तरह आपसे यही कहूँगी, खुश रहें, खुशियाँ बांटें और लोगों के लिए आसानियाँ पैदा कीजिए। अपनों के लिए जब भी कुछ बनाएं दिल से बनाएं, प्यार से बनाएं, उसमें ढेर सारा प्यार शामिल करें तो वो चीज़ माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, क्योंकि आपका ढेर सारा प्यार उसमें शामिल होता है। अल्लाह ताला की ज़ात आपके, मेरे और हम सब के रिज़्क़ में ढेर सारी बरकत अता फ़रमाए, आमीन। अपना बहुत सा रखिएगा ख़याल, मेरा कीजिएगा इंतज़ार। तो मैं आऊँगी इंशाअल्लाह ताला किसी नई अच्छी recipe और या वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह ताला की ज़ात आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे।